हम विदेशी हमलावरों के बारे में बात कर रहे थे।
Since we're talking about invaders and so on,
भारत क्यों विदेशी हमलावरों के सामने बार बार घुटने टेकता था?
that the reasons for foreign invaders have been adequately analyzed and understood such that we don't repeat today, or do you
इसका क्या हमने भली भांति विश्लेषण किया है और इसे समझ लिया है ताकि हम अपनी गलतियों को आगे भी न दोहराएँ? या विदेशी हमलावरों के सामने हारने की उतनी ही संभावना आज भी बनी हुई है जितने पहले रहती आई है?
ISIS like, you know, the early
क्योंकि आईएसआईएस पहले के हमलावरों के ही समान है।
राजीव, मेरा मानना है कि एक देश के रूप में हम सुरक्षित हैं और कोई भी हमें जीत नहीं सकता, चाहे वो चीन हो या पाकिस्तान या कोई और।
As a country, we are the country conquer us, not anybody else.
हमारी सेना ताकतवर है, हम सब अपने देश से प्यार करते हैं, हम देशभक्त हैं, राष्ट्रवादी हैं और संगठित हैं।
Strong army, we love our country, nationalist, nothing happens, all go fight.
आवश्यकता होने पर लोग लड़ने के लिए सामने आ जाएँगे।
We're all united.
अब इस देश पर कब्जा करना किसी के लिए भी संभव नहीं है।
Dare Okay? The young people,
कोई भी हम पर उंगली उठाने का साहस नहीं कर सकता है।
they love the country.
युवा लोग राष्ट्रवादी हैं, देशभक्त हैं और उन्हें अपना देश प्यारा है, पर विष घोला जा रहा है हमारे मनों में।
It's a mind battle is of ideas.
जंग का मैदान हमारा मन है, कुरुक्षेत्र विचारों का है।
And the mind of ideas for our they
सही है।
और ये लड़ाई हमारी अस्मिता की लड़ाई है।
wrote our history, who are now calling us intolerant, writing articles, kind of rubbish, saying there's a ban on beef, we have banned India is doing this.
वामपंथी लोग जिन्होंने हमारा इतिहास लिखा है, हमें असहिष्णु कह रहे हैं और हमारे बारे में तरह-तरह का बकवास लिख रहे हैं। कह रहे हैं कि गोमांस पर प्रतिबंध है, खाने की चीजों पर पाबंदी है।
The kind of people are the who were fighting against
ये लोग हम सब के विरुद्ध एक बुनियादी लड़ाई लड़ रहे हैं और ये लड़ाई लड़ी जा रही है हमारे मनों में।
the battles deprive us of our identity because
सही है।
वे हमें अपनी अस्मिता से महरूम करना चाहते हैं क्योंकि इसी के जरिए वे राजनीतिक सत्ता हथिया सकते हैं हमारे मनों पर काबू पाकर।
the route to then they can control us. Beneficial of an the ancient regime, the ancient regime suddenly that
वे पिछली शासन व्यवस्था के लाभार्थी हैं।
ठीक है।
because the order has changed.
अचानक वे सत्ता से वंचित हो गए हैं क्योंकि शासन व्यवस्था बदल गई है और वे यही लड़ाई लड़ रहे हैं।
In that battle, they got the foreign subaltern. They got people US university who are taken, who are took over the first the rightest thing of all of us civilization, upside down,
उन्हें विदेशी सबाल्टर्न मिल गए हैं। अमेरिका के विश्वविद्यालयों के लोग जो हमारे विश्वासों और सभ्यता को पचा बैठे हैं, राजीव आपने इसके बारे में लिखा है, वे इसे सब उलट-पुलट देते हैं, सभी चीजों की गलत व्याख्या करते हैं, अपने विचारों को हम पर थोपते हैं और हमें बताते हैं कि उनकी नजरों में हम क्या हैं।
superimpose their views on us and tell us they're putting in our mind is total rubbish.
हम भी बेवकूफ हैं कि इस सब बकवास को मान बैठते हैं।
And the battle is for a mind because people who come and do this are gone educated, do it, doing against
लड़ाई हमारे मनों के लिए है क्योंकि जो लोग आकर यहाँ सब करते हैं वे विदेशों में पढ़े लोग हैं, वे विदेशों के इशारों पर नाचने वाले लोग हैं और वे उनके आदेशों का पालन कर रहे हैं।
battle. Battle is the mind identity to understand
वे भारतीयों के रूप में हमारी कोई सेवा नहीं कर रहे।
messages of
ये लड़ाई भौतिक लड़ाई नहीं है, ये मन की लड़ाई है, हमारी अस्मिता को बरकरार रखने की लड़ाई, हमारी सभ्यता को समझने की लड़ाई, ये हमारे वेदों और गीता के संदेशों को जानने और इन्हें भारतीयों को बताने की लड़ाई है कि मानव जाति की समस्याओं का समाधान इनमें निहित है।
every Indians. Solution for humanity is here. Our philosophy, is a perfect answer sustainability. In our culture, we harmony with nature, conquer nature.
हमारे हिंदू दर्शन और धर्म टिकाऊ जीवन शैलियों के लिए आदर्श समाधान पेश करते हैं।
We don't master We lead simple lives.
राजीव, सांस्कृतिक रूप से हम प्रकृति के सामंजस्य में हैं।
Okay? And spiritual, you know, wealth is not our
सही है।
हम प्रकृति पर न तो विजय पाते हैं न ही उसे गुलाम बनाते हैं। हम प्रकृति से बस उतना लेते हैं जितनी हमारी आवश्यकता है और हम सरल जीवन व्यतीत करते हैं।
what right? We don't consume more and more. We don't destroy nature, conquer nature.
ठीक है।
व्यक्तिगत संग्रह और धन दौलत हमारे जीवन का मकसद नहीं है। हमारे लिए महत्वपूर्ण है समाज और परिवार के प्रति हमारा उत्तरदायित्व। हम ज्यादा और ज्यादा उपभोग करने की मंशा नहीं रखते हैं।
ठीक कहा।
हम प्रकृति का नाश नहीं करते, न ही उसे जीतते हैं। हम प्रकृति की आराधना करते हैं, अपने आप को उसी का हिस्सा समझते हैं।
Who believe
हम्म, ठीक है।
इसी दर्शन को हमें पोषित करना है। हमारी व्यवस्था एक खुली व्यवस्था है और हम मानते हैं कि हम सब परमात्मा की संतानें हैं और परमात्मा सभी जगह मौजूद है। इसके विपरीत हम ऐसे मतों के साथ लड़ रहे हैं जो हमें अपने इस धर्म से विचलित करके उनके मतों में बहला कर लाना चाहते हैं, क्योंकि वे मानते हैं कि आप तभी स्वर्ग जा सकते हैं जब आप उनकी किताब का अनुसरण करें। और राजीव, यदि ऐसा कोई ईश्वर है जिसने ये दुनिया बनाई है, तो क्या आप सोचते हैं कि वे ऐसे लोगों को बनाएंगे जो उन पर विश्वास नहीं करते हैं?
Got an open system, and this system
ईश्वर आपको और शैतान को सजा देंगे? ये सब बकवास है।
जिसे हमारे मनों में भरा जा रहा है। हर व्यक्ति पापी होकर पैदा हुआ है।
क्या नवजात बच्चा पापी होकर इस दुनिया में आया है?
सही है।
क्या कोई शिशु पैदा होने के समय से ही पापी है? ये पापी होने का विचार ही मूर्खतापूर्ण है। वे आपके मन को पूरा पूरा धो डालते हैं और फिर सुसमाचार कि कोई आपके लिए मरा है जिससे आप बच गए हैं। ये सब बिल्कुल बेसिर पैर की बातें हैं। हमारी व्यवस्था इसकी तुलना में बिल्कुल ही खुली और विवेक संपन्न है और हमें उसी का प्रचार करना होगा, क्योंकि हमने कभी भी किसी पर युद्ध नहीं थोपा है, कभी किसी की हत्या नहीं की है,
हाँ, तब भी नहीं जब हम अपने पड़ोसियों से अधिक ताकतवर थे।
कभी किसी को नहीं मारा है, कभी किसी के साथ युद्ध नहीं किया है, कभी किसी को जीतने की कोशिश नहीं की है। हम दूसरों के साथ सामंजस्य में रहते आए हैं,
हमने कभी ये दावा नहीं किया कि हमें ईश्वर से अधिकार प्राप्त है कि हम अपने विचारों को दूसरों पर थोपें।
या कि हम सभी पर विजय पाएं और अपनी वृद्धि करें और सभी दूसरे लोगों को हमारे जैसा बनाएं। ये मानव जाति की समस्याओं के लिए एक रामबाण समाधान है और हमें इसका प्रचार करना होगा। हमें अपने बच्चों को, हर भारतीय को ये बताना होगा। हमारे यहाँ सामाजिक समस्याएं हैं जैसे विभेदीकरण और भेदभाव, जो सब गरीबी और सामाजिक ठहराव के परिणाम हैं। जैसे जैसे समाज समृद्ध होता जाएगा, इनमें से कई समस्याएं दूर होती जाएंगी। जब गरीबी दूर होगी, उत्पीड़न भी दूर हो जाएगा और मध्यम वर्ग का विस्तार होने से कई दूसरी चीजें भी सुलझ जाएंगी। महिलाओं का शिक्षण बढ़ने से महिला सशक्तिकरण होगा। कानून का प्रवर्तन कमजोर और ताकतवर दोनों के लिए होगा। यदि कानून का प्रवर्तन न किया जाए तो ताकतवर और अधिक ताकतवर हो जाएंगे और वे राज्य को अपने निजी लाभ के लिए कठपुतली की तरह नचाने लगेंगे। हमें इन बुनियादी समस्याओं का हल निकालना होगा। हमें अंततः जीवन के सबसे महत्वपूर्ण सवाल का जवाब खोजना होगा। हमारे अस्तित्व का मकसद क्या है? हमारे जीवन का उद्देश्य क्या है? क्या वो दौलत या सत्ता बटोरना है, दूसरों पर हावी होना और दूसरों को मारना है, या कि मन की शांति पाना है?
ज्ञान और बौद्धिक कुरुक्षेत्र के संबंध में मैं एक चीज कर रहा हूं जिसके बारे में सुनकर आपको अच्छा लगेगा। मैं रोमिला थापर पर पांच भागों की एक श्रृंखला कर रहा हूं।
बहुत खूब।
Oh, brilliant.
इनमें मैं उनके पूरे काम की समीक्षा करूँगा।
Five major
वे पांच मुख्य विषयों पर लिखती हैं और मैं इनमें से प्रत्येक का विश्लेषण करके उनके बारे में अपना उत्तर दे रहा हूं। जैसे, क्या भारत एक राष्ट्र है?
आपको समाज के समक्ष जो विचार मौजूद हैं, उनमें जो झूठ और पूर्वाग्रह भरा पड़ा है, उसका पर्दाफाश करना होगा।
हाँ, तो हर सप्ताह मैं एक विषय को लूंगा, हिंदू धर्म की वैधता के बारे में उनके विचार, क्या भारत एक राष्ट्र है और आर्यों के यहाँ आने की परिकल्पना। मैंने उनके काम को लेकर इन पांच मुख्य विषयों में उसे बांटा है। मैं कोई एक बिंदु उठाऊंगा, उस पर उनके विचारों को वीडियो अंशों की मदद से पेश करूंगा, फिर इसका अपना प्रतिवाद पेश करूंगा। हमें इस तरह की चीज करते रहना चाहिए।
एक और चीज है राजीव, हमें सर्वोच्च विश्वविद्यालयों में भारतीय सभ्यता का अध्ययन करने वाले केंद्र बनाने होंगे। दस विश्वविद्यालयों में से प्रत्येक में हमें भारतीय सभ्यता और मजहबों के तुलनात्मक अध्ययन करने वाले उत्कृष्ट केंद्र स्थापित करने होंगे, जैसे पश्चिम में होता है, जहां मजहबों का अध्ययन अकादमिक स्तर पर होता है, मजहबों की चर्चा की जाती है, बहसें होती हैं बिना किसी हठधर्मिता के साथ।
हम्म,
जैसे ही हम हठधर्मिता का पुट इनमें घोल देते हैं, तब मामला कोई दूसरा ही रुख ले लेता है। इसलिए हमें वैश्विक मानकों के अनुसार उदार कसौटियों का उपयोग करके इसे करना होगा। व्यक्तिगत शिक्षकों के अपने पूर्वाग्रह हो सकते हैं, पर इससे हमारे पास ज्ञान का विशाल भंडार इकट्ठा हो जाएगा। सभी शिक्षक वामपंथी या किसी एक विचारधारा के समर्थक नहीं होने चाहिए, क्योंकि ऐसा होने पर विचार विकृत हो जाते हैं। भारत को भी उसी तरह से पूंजी निवेश करना चाहिए जैसे चीन अपने कन्फ्यूशियस केंद्रों पर कर रहा है। हर देश इस तरह की चीजें कर रहा है। आपने अमरीकी अद्वितीयता के बारे में बात की थी।
सही है।
ट्रंप ने अमरीकी अद्वितीयता का नकाब उतार कर रख दिया है। पिछले 15-20 वर्षों से अमरीकी अपने आप को बड़े ही उदार मन वाले राष्ट्र के रूप में पेश करते आ रहे थे। खुला हुआ समाज, वैश्विक व्यापार, आप्रवास और महान विचारों की जन्मस्थली। ट्रंप ने दिखा दिया है कि 50-60 प्रतिशत अमरीकी इस पर विश्वास नहीं करते हैं। वे संकीर्ण मन वाले, भीतर की ओर उन्मुख, दूसरे देशों के लोगों से नफरत करने वाले नस्लवादी लोग हैं। चाहे ये सही हुआ हो या गलत, उनका नकाब उतर गया है। हम पर लोग कीचड़ उछाल रहे हैं और कह रहे हैं हम जातिवादी हैं, महिलाओं पर अत्याचार करते हैं और हमारा समाज बुराइयों का अड्डा है, हमारे यहाँ ये बुरी चीज है, वो समस्या है, आदि बकवास। हमें जागना होगा और समझना होगा कि असल में हम क्या हैं। हम एक महान सभ्यता हैं, हमारा दर्शन शास्त्र महान है, हमने महान चीजें की हैं। इस्लाम परस्तों ने हमें हराकर हजार वर्षों तक हम पर शासन किया था। इसके बाद अंग्रेजों ने हमें उत्पीड़ित किया। राजीव, मैं कोंकणी हूं जो मुख्य रूप से गोवा में बसे हुए हैं। तेरह चौदह साल पहले मुझे अपने ही इतिहास के बारे में कुछ भी पता नहीं था या मेरे समुदाय के बारे में। मैंने पढ़ना शुरू किया और जान पाया कि यहाँ ईसाइयों द्वारा धार्मिक उत्पीड़न 200 सालों तक चलता रहा था।
हाँ, पुर्तगालियों का ये धार्मिक उत्पीड़न अत्यंत क्रूर और बेरहम प्रकार का था। मेरे पूर्वज मार दिए गए, उनकी महिलाओं के साथ बलात्कार किया गया, उनके मंदिर तोड़े गए, हमारी धन दौलत छीन ली गई और हम पर और भी कई असहनीय अत्याचार किए गए। इसके बारे में पुस्तकें हैं, पर मैं चाहता हूं कि गोवा में इस नारकीय धार्मिक उत्पीड़न का एक संग्रहालय हो। इसका उद्देश्य नफरत फैलाना नहीं है, बल्कि सच्चाई को सामने लाना है, ताकि हम इस अनुभव से सीख सकें और कह सकें कि अब कभी भी भविष्य में हम अपने ऊपर विदेशी शासन नहीं आने देंगे जो हमें दबाना और मारना चाहते हैं।
From outside.
जब मैं पढ़ता हूं कि कैसे मेरे पूर्वज रात के अंधेरे में अपनी मूर्तियों को लेकर भागे, नदी पार की और पोंडा के दूसरे किनारे पर जाकर उन्होंने अपने मंदिर नए सिरे से बनाए, तो मेरी आंखों में आंसू भर जाते हैं। स्वयं मेरे परिवार का मंदिर सालसेट में था, जिसे पूरी तरह नष्ट करके धूल में मिला दिया गया।
हे भगवान!
यही मेरे परिवार का इतिहास है। मैं क्या करूं? ये मानूं कि ये पुर्तगाली महान लोग थे? एक पादरी फ्रांसिस जेवियर के बारे में कहा जाता है कि यह धार्मिक उत्पीड़न उसी ने करवाया था। आज उसकी आराधना होती है और उसका शव यहां रखा हुआ है। सच्चाई यह है कि हमारे मन को पूरी तरह से धो डाला गया है। ये सब किसी से नफरत करने के लिए नहीं है, बल्कि सच्चाई का सामना करने के लिए है। यहूदियों ने अपने नरसंहार को लेकर यह किया है।
Blacks are doing very well.
यहूदियों के नरसंहार की याद को ताज़ा रखने के लिए जो स्मारक बने हैं, उन्हीं की तरह हमें भी अपने मन के गर्तों में छिपे अनुभवों को बाहर लाना होगा, तभी हमारा बौद्धिक विकास होगा। आने वाली पीढ़ियों को हमारे साथ हुए अत्याचारों के बारे में भी पढ़ना होगा, तभी वे अच्छे नागरिक बन सकेंगे।
जिन अनेक सम्मेलनों की हम योजना बना रहे हैं, उनमें से एक का विषय हिंदुओं का नरसंहार है। गोवा इसका एक उदाहरण है। मेरे पिता उस पीढ़ी से हैं जो लाहौर से भागकर यहाँ आए थे। उन्होंने भी बहुत दुख उठाए थे। उन्हें लाहौर से खदेड़ दिया गया था। मेरे परिवार के कई लोग इस पलायन में जिंदा नहीं बच सके। मेरे पिता और कुछ दूसरे रिश्तेदारों को मरा हुआ घोषित कर दिया गया था। मेरी माँ जो भारत वाले हिस्से में थी, उनका शोक मनाने लगी थी, पर वे बचकर यहाँ पहुंचने में सफल हो गए। मेरे पिता का बच जाना वास्तव में एक चमत्कार ही था। ये सब किस्से हमने सुने हैं।
आपको इन किस्सों को जीवित रखना चाहिए। मेरे राज्य कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार टीपू जयंती मना रही है। टीपू एक धर्मांध व्यक्ति था, विकृत मन वाला हत्यारा था और जिहादी था।
वो एक तरह से दक्षिण भारत का औरंगजेब था।
संदीप बालकृष्णन ने उसके काले कारनामों का दस्तावेजीकरण किया है। टीपू ने खलीफा से अनुरोध किया था कि वो आकर हिंदुस्तान को जीते। उसने कोडगु के लोगों का कत्लेआम किया।
हाँ।
उसने कोंकणी मंदिरों को तोड़कर मिट्टी में मिला दिया। उत्तर कर्नाटक और मलबार में भी उसने यही किया। उसने कालीकट के नायरों की हत्या की। उसने मेलकोटे में 850 माधवाचार्य के अनुयायियों की हत्या करवाई। उसने मैंगलोर के 20,000 कैथोलिक को पकड़कर जबरदस्ती मैंगलोर से श्रीरंगपट्टनम तक पैदल चलवाया, जिसमें करीब दस हजार लोग मर गए।
Political issue. Man, not taking
वो एक बहुत ही बेरहम आदमी था। फिर भी कोडगु, कोंकणी और मैंगलोर के कैथोलिक ईसाइयों की भावनाओं को नजरअंदाज किया गया, जो सब कर्नाटक के ही लोग हैं।
uh, Catholics,
हमारा मुख्यमंत्री और कांग्रेस पार्टी टीपू जयंती मना रहे हैं, ये सब कहते हुए कि वो एक महान स्वतंत्रता सेनानी और धर्मनिरपेक्षवादी था। क्या जिहादी भी धर्मनिरपेक्षवादी हो सकते हैं? कहा जाता है कि उसने श्रीरंगम के मंदिर को दान किए थे या श्रृंगेरी को या किसी दूसरे मंदिर को।
we know
उसने राजनीतिक उद्देश्यों से दान किए थे।
in his
हम ऐसे कई किस्से जानते हैं कि कैसे उसने बड़ी हैवानियत के साथ कितनी ही महिलाओं का शील हरण करके अपने हरम में भेज दिया था। फिर भी हमें बताया जा रहा है कि वो औरंगजेब के ही समान एक महान राजा था।
हम शायद एक सामूहिक स्टॉकहोम सिंड्रोम से ग्रस्त हैं, जिसके तहत हम अपने ही उत्पीड़कों की सराहना करते हैं।
हमें उसकी बेरहमी को नहीं राजीव, वामपंथी इतिहासकारों ने ये सब आपके मन में भर दिया है। इंदिरा गांधी के राष्ट्रीय समेकन अभियान के तहत जब वो सत्ता में आई, ये तय किया गया कि हमें ये सब इतिहास मिटाना होगा और इन शख्सों को अच्छा दिखाना होगा ताकि मुसलमानों की नफरत या हिंदू धर्म के प्रति प्रेम फिर से सिर न उठाए। ठीक है, ये वे बिना सांप्रदायिकवाद के खतरे के इस देश को फिर से गढ़ने में विश्वास रखते थे।
ठीक है। इसलिए वे समझते हैं कि हिंदू धर्म एक समस्या है, उससे निजात पाना कोई समस्या नहीं है।
हाँ, जिहादी कोई समस्या नहीं है। उदाहरण के लिए मेरी ट्विटर पर दिल्ली के एक पत्रकार के साथ लड़ाई हो गई। वो बुरहान वानी को महिमा मंडित करने की कोशिश कर रहा था। बुरहान वानी एक गर्वीला हत्यारा था जिसने सरपंचों की हत्या की और उसका वीडियो बना डाला। ये पत्रकार इस व्यक्ति को महिमा मंडित करना चाहता था और ऐसा पेश करना चाहता था कि इसके साथ गलत हुआ है। ये स्कूल के अध्यापक का मासूम लड़का है जो शहीद कर दिया गया और जो सामाजिक माध्यमों में सबका लाडला था। इसी तरह के शहरी नक्सलवादी माओवादियों को भी महिमा मंडित करते हैं। माओवादी भी हत्यारे हैं और हमारे समाज में हत्यारों के लिए कोई जगह नहीं है। हमारे समाज में हिंसा के लिए कोई जगह नहीं है। हिंसा में संलग्न होने वाले सभी लोगों को कानून की सजा भुगतनी होगी। हम घोर रूप से विवाद कर सकते हैं और असहमत हो सकते हैं, पर हिंसा नहीं हो सकती। ये लोग वामपंथियों और जिहादियों की हिंसा को माफ कर देते हैं क्योंकि इनका मानना है कि इस देश को शैतानी हिंदू समुदाय से बचाना है। मैं इस विकृत तर्क को समझ नहीं पाता हूं।
हमें यही ग्रंथि है जो हमें एक राष्ट्र बनने से रोकती है। मेरी अगली पुस्तकें भारत की महाकथा के ऊपर है।
हाँ।
ये महत्वपूर्ण है और मैं इसके बारे में ऑफलाइन भी चर्चा करूँगा, क्योंकि यहीं अपने विगत के दिनों की महाकथा की चर्चा करता हूँ। कैसे वो एक हज़ार साल में नष्ट हो गई, आजकल की भ्रमित अवस्था और अव्यवस्था और भविष्योन्मुख महाकथा विकसित करने के लिए हमें किस तरह के प्रयास करने होंगे। ये पुस्तक विवाद पैदा करेगी क्योंकि मैं इन चीज़ों के बारे में बिल्कुल ईमानदार होने वाला हूँ।
आप तथ्यों और प्रमाणों को आधार बनाने वाले हैं।
हाँ।
लोग जी भर कर आलोचना कर लें, पर तथ्यों और प्रमाणों के आलोक में।
वे मेरी किसी भी पुस्तक की ठीक से समालोचना नहीं कर सके हैं। उन्होंने सदा ही मुझ पर व्यक्तिगत हमले किए हैं।
That is good news because it means you cannot.
ये अच्छी खबर है क्योंकि ये दिखा रहा है कि वे आपकी पुस्तकों के विषय में ज़्यादा कुछ नहीं जानते हैं।
वे तथ्यों से कन्नी काट लेते हैं।
वे विषयों से किनारा करके मुझे खलनायक के रूप में प्रस्तुत करते हैं और मुझ पर हमला बोल देते हैं,
जब ट्विटर पर मैं कुछ कहता हूँ या उनकी आलोचना करता हूँ तो वे मुझे धर्मांध कह देते हैं और मुझे गालियाँ देते हैं।
पर वे विषय की चर्चा नहीं करते हैं।
हाँ, क्योंकि उनके पास तथ्य या प्रमाण नहीं है, उनके पास बस अटकलें और कल्पनाएँ हैं। मैं एक बात और आपको बताता हूँ, श्री श्री रविशंकर ने 100 एकड़ जमीन लेकर अपने समारोह के लिए यमुना के किनारे खंभों पर मंच बनवाए। तथाकथित पर्यावरणवादी अदालत में चले गए, ये कहते हुए कि श्री श्री ने पेड़ों का सत्यानाश किया है, पर वहां तो कोई भी पेड़ नहीं थे। उन्होंने कहा कि श्री श्री ने पारिस्थितिकी तंत्र और पौधों को नष्ट किया है, पर वहां तो कुछ भी नहीं था। और ये भी कहा कि मंच की संरचना के कारण जलधारा की दिशा बदल जाएगी। एनजीटी इस सब बकवास पर यकीन कर गई और श्री श्री रविशंकर पर मामला दायर करके उन्हें दंडित करने की कोशिश की। यमुना दिल्ली में 50-60 किलोमीटर तक अंदर जाती है और उसकी चौड़ाई एक किलोमीटर जितनी है, यानी 60 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र। ठीक है, 100 एकड़ इसकी तुलना में नगण्य है।
ठीक है,
दूसरे, ये बाढ़ के मैदान हैं जहां जल स्तर काफी नीचा है। जब बाढ़ आती है सब कुछ उसमें बह जाता है। सारी जमीन साल में 10-15 दिन 10-15 फुट पानी के नीचे हो जाती है। ऐसे में वहां पौधे होने की संभावना ही कहां है? क्या यमुना की धारा को बदलना संभव है?
ये बिल्कुल अवैज्ञानिक चर्चा है।
अवैज्ञानिक और पागलपन से भरा। उन्होंने ये भी कहा कि पानी में कुछ डाल दिया गया और इससे पानी खराब हो गया, पानी चला जाता है और वो साफ हो जाता है। दक्षिण में केरल के ईसाई गर्मियों में सूख जाने वाली एक नदी के किनारे एक वार्षिक उत्सव मनाते हैं। वाराणसी में गंगा की रेत में जब पानी का स्तर कम होता है, लोग उत्सव मनाते हैं। गर्मियों में बाढ़ के मैदानों में इस तरह के उत्सवों का होना एक सामान्य बात है और ये मानवीय गतिविधि है। ठीक वैसे जैसे वहां सब्जियां उगाना, केवल इसलिए क्योंकि ये श्री श्री हैं, सभी पर्यावरणवादी, आतंकी और जेएनयू टाइप के लोग उनके पीछे पड़ गए और उन्होंने इसके लिए एनजीटी का इस्तेमाल किया। किसी प्रोफेसर ने दावा किया कि इसका समाधान करने के लिए और एक जैव उद्यान बनाने के लिए 130 करोड़ रुपए की आवश्यकता होगी। ये बिल्कुल बेवकूफों वाली बात है। किसी दूसरे ने कहा कि 50 करोड़ लगेंगे, वे इसका औचित्य सिद्ध नहीं कर पा रहे हैं। जब मैंने इनकी पोल खोली तो उन्होंने मुझ पर ट्विटर और दूसरे सामाजिक माध्यमों में धावा बोल दिया। इस देश में बौद्धिक चर्चाएँ होती ही कहाँ हैं राजीव? डेटा और प्रमाण कहाँ हैं?
एक ईमानदार और खुला बौद्धिक वार्तालाप का होना बहुत ज़रूरी है।
पर वो नहीं है। वे मुझ पर निजी हमले करते हैं, वे आप पर किसी चीज के लिए हमले करते हैं। जिस न्यायाधीश ने इसकी सुनवाई की वो भी सेवानिवृत्त हो चुका है। मामले को सनसनीखेज बनाने के लिए मीडिया को अनावश्यक ही भेजा गया है। अंत में श्री श्री रविशंकर पर जो जुर्माना लगाया गया वो सिर्फ 5 करोड़ था और उन्होंने कहा कि मैं अदालत में लड़ूंगा।
अब मैं जाति व्यवस्था की चर्चा करना चाहूँगा, जिसके बारे में हमने शुरू में चर्चा की थी।
सुनामी के बाद मैं नागपट्टनम गया और वहाँ कुछ महीने मैंने गाँव वासियों के साथ बिताए और मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। मैंने सीखा कि जिस जाति के लोग गहरे समुद्र में मछली पकड़ते हैं, वे उन जातियों से भिन्न हैं जो छिछले पानी में मछली पकड़ते हैं।
काम का बंटवारा।
एक जाति के लोग हाथ से मछली पकड़ते हैं, यहाँ तक कि हर जाति के नाव और उपकरण अलग-अलग हैं, जाली आदि। उनके व्यवसाय की सारी व्यवस्था ही इस तरह है कि प्रतिस्पर्धा कम हो, जबकि पश्चिमी आधुनिक मॉडल में ज्यादा प्रतिस्पर्धा को बेहतर समझा जाता है।
नहीं, नहीं, प्रकृति पर काबू पाने को हमारी जीवन शैली टिकाऊपन पर जोर देती है। किसी एक व्यक्ति को सारी सत्ता नहीं दो।
हाँ,
ब्राह्मण समुदाय ज्ञान के रखवाले हैं, उनसे अपेक्षा नहीं की जाती कि वे दौलत जमा करेंगे।
उनसे अपेक्षा नहीं है कि वे अमीर हो जाएँगे, न ही कि वे क्षत्रियों के समान राजनीतिक सत्ता हासिल करेंगे।
हाँ, कारण यह है कि यदि किसी के हाथ ज्ञान और सत्ता आ जाए तो वो बहुत अमीर हो जाएगा और समाज पर हावी हो जाएगा।
हमारे यहाँ पूंजी के अनेक रूप हैं जो अलग-अलग समुदायों के पास रहते हैं।
ये निषेध और संतुलन समाज में किसी कारण से मौजूद हैं। राजीव, जब किसी समुदाय में ठहराव आ जाता है तब सब कुछ अनम्य हो जाता है, भेदभाव होने लग जाता है, जो गलत है। ये भारत में भी हुआ और जब हम समृद्ध हो जाएँगे तब ये सब अपने आप चला जाएगा। अंबेडकर ने एक सुंदर बात कही है, वे कहते हैं गाँव संप्रदायवाद के गंदे गर्त जैसे हैं, क्यों? क्योंकि गाँव में ठहराव घर कर गया है और वहाँ की अर्थव्यवस्था स्थैतिक हो गई है। सबकी कोई भूमिका है और जाति और सत्ता का तंत्र है, वर्ग का नहीं। हर कोई अपने नीचे के लोगों पर हावी होना चाहता है। सबसे नीचे के लोगों को सबसे ज्यादा कष्ट झेलने पड़ते हैं। उन्होंने अपने लोगों से कहा, यानी तथाकथित दलित वर्गों से कहा कि तुम गाँव छोड़कर शहर आ जाओ।
Leave that city, leave that uh, village.
शहर में कोई नहीं जानता कि आप कौन हैं। वामपंथी और ईसाई धर्म परिवर्तक, एक धर्म परिवर्तक दिल्ली का है और अक्सर टीवी पर आता है। ये दोनों डरबन जाकर कह आए कि जाति नस्ल ही है। ये बेवकूफी वाली बात है और वैचारिक दृष्टि से बेईमान बात है। नस्ल शारीरिक स्तर पर दिखाई देती है, आप उससे कभी नहीं बच सकते, जबकि जाति दिखाई नहीं देती। जब हम दोनों साथ बैठते हैं, क्या हमारे हुलिये से हमारी जाति का पता लगाया जा सकता है? नहीं, कोई नहीं जानता कि किसी की जाति क्या है।
कोई कुछ भी घोषित कर सकता है।
हाँ, और किसी को पता नहीं चलेगा, नहीं कोई इसकी पुष्टि करने की कोशिश करेगा, पर नस्ल तो आपके चेहरे पर लिखा हुआ होता है। तो इन्होंने जाति और नस्ल को एक बताया ताकि वे धर्म परिवर्तन कर सकें गरीब लोगों का।
शायद आप कांचा इलिया और जॉन दयाल का जिक्र कर रहे हैं।
हाँ, मैं इन्हीं दो बेईमानों की बात कर रहा हूँ जिन्होंने बेईमानीपूर्ण तर्क दिए।
उन्हें इसके लिए पैसा मिलता है, ये उनके लिए धंधा है
हाँ, मुझे बताया गया कि जॉन दयाल अमेरिकी कांग्रेस में जाकर अपने ही देश के विरुद्ध बयान दे आया।
और वो सैंक्शन लगवाना चाहता था।
वो अपने देश के विरुद्ध सैंक्शन लगवाना चाहता था, फिर भी वो इसी देश में रहता है। वो टीवी पर आता है और भारतीयों के विरुद्ध अनाप शनाप बकता है। कांचा इलिया ने भी यही किया। पैंसठ भारतीय सांसदों ने अमेरिका के राष्ट्रपति ओबामा को लिखा कि आप नरेंद्र मोदी को वीजा न दें।
हाँ
ये हास्यास्पद बात है। हाँ, सांसद बनने के लिए आपने भारतीय संविधान की रक्षा करने की शपथ ली है।
हाँ,
यदि आप किसी को नापसंद करते हैं तो उसके राजनीति के स्तर पर लड़िए, किसी विदेशी हुकूमत के सामने न गिड़गिड़ाइए।
मामले को आपस में निपटाइए।
ये सब जयचंद हैं और गद्दार हैं। आप अपने ही देशवासियों के विरुद्ध नहीं जा सकते। आप कैसे ये लिख सकते हैं? ये सब जयचंद और मीर जाफ़र हैं।